कि कैसे आपको Time Management करना चाहिए, आपके जो मॉक टेस्ट आप दे रहे हो उनका एनालिसिस कैसे करना चाहिए, कैसे हार्ड वर्क नहीं आपको स्मार्ट वर्क करके और प्रोडक्टिविटी और एफिशिएंटली कैसे काम करना चाहिए। You need to know कि कब आपको किस चीज को प्रायोरिटाइज करना है। टाइम टेबल आपने बना लिया, मैंने उसमें आपको बताया आपको दो चीजें करनी है रेगुलर बेसिस पे, कंटेंट पढ़ना है और टेस्ट लगाने हैं। क्योंकि अब आप क्लास ट्वेल्थ के बाद कॉलेज में जाने वाले हो, आप सब बड़े हो गए हो, तो हर चीज आपके पेरेंट्स नहीं बताएंगे आपको। जितने वेराइटी ऑफ क्वेश्चंस आप प्रैक्टिस करेंगे उतना आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा। हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है आज के इस अमेजिंग सेशन में, जहां हम डिस्कस करने वाले हैं हमारी CLAT 2025 की प्रेपरेशन स्ट्रेटजी। क्योंकि अब आपके एग्जाम में टाइम धीरे धीरे घटता जा रहा है, तो अब आपकी जो आगे आने वाले इन पांच महीनों में स्ट्रेटजी रहने वाली है वो डिसाइड करेगी whether you are going to make it to your dream colleges और not. Now without any further ado let us begin with today's session, जहां हम कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स डिस्कस करेंगे कि कैसे आपको Time Management करना चाहिए, आपके जो मॉक टेस्ट आप दे रहे हो उनका एनालिसिस कैसे करना चाहिए, कैसे हार्ड वर्क नहीं आपको स्मार्ट वर्क करके और प्रोडक्टिविटी और एफिशिएंटली कैसे काम करना चाहिए। ये सब चीजें आज के इस सेशन में हम डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। Now without any further ado let us begin with today's class. So सबसे पहले a small motivational line for you. हारता वो है जो शिकायत बार-बार करता है, जीतता वो है जो कोशिश बार-बार करता है। तो एफर्ट, जैसे कि मैंने प्रीवियस सेशन में भी आपको कहा था, effort, consistent efforts make a lot of difference. अब जो बच्चा धीरे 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 अपने आप पे काम करता रहेगा, अपने आप को इंप्रूव करता रहेगा, अपने वीक एरियाज को नोटिस करके उनको इंप्रूव करता रहेगा, they will definitely get into their dream colleges. अब इसी के साथ आज हम कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स आप सभी के साथ डिस्कस करना चाहते हैं, which will definitely help you in improving your performance and will auto automatically will help you in to get into your dream colleges. तो सबसे पहले हम बात करते हैं स्टडी स्मार्ट। अब बहुत सारे लोग कहते हैं हार्ड वर्क करें या स्मार्ट वर्क करें। हार्ड वर्क करना अच्छी बात है, but at times what makes a difference is smart work. You need to know कि कब आपको किस चीज को प्रायोरिटाइज करना है, कब कौन से सब्जेक्ट को पढ़ना है। अब मुझे लगता है मॉक टेस्ट देके मुझे लग रहा है कि मेरा ये पर्टिकुलर टॉपिक वीक है, अभी मुझे इस पे काम करना चाहिए। तो smart work is very important. आप बिना डायरेक्शन के सिर्फ आंख मीच के अपने हार्ड वर्क करने लगे हुए हो, आप कोई गाइडेंस नहीं ले रहे हो, आप कोई स्ट्रेटेजी नहीं बना रहे हो, it is going to be futile. तो स्मार्ट वर्क करना बहुत जरूरी है। अब उसके लिए ही हम कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स डिस्कस करते हैं। सबसे पहले कस्टमाइज योर टाइम टेबल।
टाइम टेबल होना बहुत जरूरी है, क्योंकि अगर आपका टाइम टेबल नहीं होगा, आप हैपहैजर्डली करे जा रहे हो चीजें, it will not yield anything to you. Then there is no one size fits all time table that guarantee success. जरूरी नहीं है जो टाइम टेबल आपके दोस्त के लिए काम कर रहा है, आपके भाई के लिए काम कर रहा है, वो आपके लिए भी काम करेगा, क्योंकि सबकी रिटेंशन पावर अलग होती है, सबकी मेमोरी पावर अलग होती है, सबका पढ़ने का तरीका अलग होता है, सबके इंटरेस्ट के टॉपिक्स अलग होते हैं। तो जरूरी नहीं है आपका दोस्त जो टाइम टेबल फॉलो कर रहा है और आपको लग रहा है वो तो बहुत अच्छे मार्क्स लेके आ रहा है, तो मैं भी उसी टाइम टेबल को कॉपी कर लेता हूँ and I will get success. No, there is no one single formula कि आप ऐसे टाइम टेबल बनाओ तो सक्सेस जरूर मिलेगी। आप अपनी कन्वीनियंस के हिसाब से, अपनी नीड्स के हिसाब से, अपनी टाइम की अवेलेबिलिटी के हिसाब से ये टाइम टेबल अपने लिए बनाइए, which will give you the maximum benefits. अब इसके बाद it has to be tailor made as per your priority areas and your weak areas. कि मेरे पास इतना टाइम बचता है स्कूल से जाके आके, मेरे पास इतना लिमिटेड टाइम बचता है और इतने लिमिटेड टाइम में मुझे लगता है कि अभी क्योंकि पांच महीने बाकी हैं तो जो मेरे वीक एरियाज हैं मैं उन पे ज्यादा काम कर लेता हूँ या उन पर मैं ज्यादा टाइम डिवोट करता हूँ। इसी में कितना टाइम मुझे कंटेंट पढ़ने में लगाना चाहिए, कितना टाइम मुझे प्रैक्टिस में लगाना चाहिए, ये आपको आपकी पेस के अकॉर्डिंगली डिसाइड करना होगा। आप ये किसी का आइडिया कॉपी पेस्ट नहीं कर सकते, वो आपको आपके कंफर्ट के हिसाब से आप कितना टाइम डेडिकेटेडली डिवोट कर सकते हो विदाउट पुशिंग योर लिमिट्स। ठीक है, आप कंफर्ट में भी रहो और आप अच्छे से उस चीज को फॉलो अप भी कर पाओ, क्योंकि जिस दिन हम टाइम टेबल बनाते हैं उस दिन तो हम बहुत एंथुजियास्टिक होते हैं कि हाँ अब तो मैं आने वाले पांच महीने इसी टाइम टेबल को फॉलो करूंगा, बट नहीं, धीरे धीरे हमारा मोटिवेशन कम होने लगता है। तो आप इसको इतना भी हार्ड मत बनाइए कि आप दो दिन बाद आप खुद ही उसे फॉलो ना कर पाओ। धीरे धीरे थोड़े से शुरू करो और फिर धीरे धीरे उसको एक्सपैंड करते जाओ। ठीक है जी। उसके बाद task based approach, rather than focusing मुझे आज दस घंटे पढ़ना है, मुझे आज पंद्रह घंटे पढ़ना है, मुझे आज आठ घंटे पढ़ना है, आप टास्क बेस्ड अप्रोच बनाओ कि मुझे आज इस टॉपिक को आज ही फिनिश करके सोना है, चाहे फिर उसमें एक घंटा लगे चाहे उसमें दो घंटे लगे। ठीक है जी। तो instead of focusing on the number of hours, create a task table with five to seven task to complete each day. कि मुझे ये पर्टिकुलर सिलेबस है इतने दिन में कंप्लीट करना है और ये सिलेबस तभी कंप्लीट होगा जब मैं दिन के इतने टॉपिक्स कवर करूंगा। हो सकता है वो टॉपिक्स आपके एक घंटे में कवर हो जाए, हो सकता है चार घंटे लग जाए। तो टास्क बेस्ड अप्रोच आपको आपके टाइम टेबल में फॉलो करनी चाहिए। Then track your progress, this is very essential. Are you following the time table? वही जोश जोश में टाइम टेबल तो बहुत अच्छा बना लिया, बट क्या आप उसे फॉलो कर रहे हो? आप उसे रिव्यू कीजिए, review your progress every week.
हर हफ्ते, क्योंकि अब आप लोगों के पास लिमिटेड टाइम रह गया है, पांच महीने यानी कि बीस हफ्ते, यानी कि बीस बार रिव्यू। हर हफ्ते आप रिव्यू कीजिए कि क्या मैंने अपने टाइम को, टाइम टेबल को सिंसियरली फॉलो करा, क्या एट्टी ट्वेंटी परसेंट का डिफरेंस रह गया तो ठीक है, ह्यूमन नेचर है, इतना तो चलता है। बट अगर आपको लगता है मैंने तो ट्वेंटी परसेंट ऑफ द टारगेट भी पूरा नहीं किया तो वो कंसर्निंग है, फिर आपको आपके आगे आने वाले टाइम टेबल में चेंजेस करने पड़ेंगे। तो टाइम टेबल अपनी नीड्स के अकॉर्डिंगली, अपने कंफर्ट के अकॉर्डिंगली, अपने टाइम अवेलेबिलिटी के अकॉर्डिंगली बनाइए और सिंसियरली उसको फॉलो कीजिए। एकदम से बहुत हाई स्टैंडर्ड का भी मत बना दीजिए मैं दस घंटे पढ़ूंगा, क्योंकि आपके माइंड को, आपके बॉडी को वो रिदम अडेप्ट करने में भी टाइम लगता है। इनिशियली बनाइए तीन से चार घंटे का, धीरे धीरे फिर आपकी सिटिंग की आदत हो जाएगी, तो फिर आप इस टाइम को आगे बढ़ा सकते हैं। रिव्यू करना, वीकली रिव्यू करना बहुत जरूरी है, तभी आपको पता चल पाएगा कि आप कितना जो है आपने टास्क असाइन किए थे, कितना आपने वो सिलेबस कंप्लीट किया, कितना अभी भी पेंडिंग है। ठीक है जी। अब इसके बाद ये हो गया आपका smart study. Then effective mock analysis. Time table आपने बना लिया, मैंने उसमें आपको बताया आपको दो चीजें करनी है रेगुलर बेसिस पे, कंटेंट पढ़ना है और टेस्ट लगाने हैं। कंटेंट पढ़ के टेस्ट नहीं लगाओगे तो आपको आइडिया नहीं लगेगा किस तरह के क्वेश्चंस पेपर में पूछे जाएंगे, या मैं कहाँ खड़ा हूं, मैं कितने पानी में हूं, मुझे इस टॉपिक की कितनी नॉलेज है, या मुझे इस टॉपिक पे कितनी और मेहनत करने की जरूरत है। इन सब चीजों का आइडिया कैसे होगा, वो होगा मॉक एनालिसिस से। आप मॉक टेस्ट देते हैं, उसका बाद में जो रिजल्ट आता है, जो उसका आउटकम आता है, उसको एनालाइज करना बहुत जरूरी है अपनी परफॉर्मेंस को इम्प्रूव करने के लिए और एक कदम आगे बढ़ने के लिए। तो उसके लिए आप क्या करें, CLAT mock test assess your knowledge. Mock test देना तो बहुत जरूरी है, जितना जरूरी कंटेंट पढ़ना है उतना ही जरूरी टेस्ट देना है, उससे आपकी नॉलेज टेस्ट हो जाएगी। Then while the analysis helps you in identifying your strengths and weaknesses, कि मुझे लगता है करंट अफेयर्स तो मेरा स्ट्रांग है बट लॉजिकल रीजनिंग मेरा वीक है, तो आप लॉजिकल रीजनिंग को थोड़ा सा ज्यादा टाइम दीजिएगा। वैसे ही it will help you in making your future strategy, कि अब मुझे लग रहा है मॉक टेस्ट देके ये इंप्रूव हो गया, अब मैं दूसरे सब्जेक्ट पे फोकस कर सकता हूँ। Then after completing CLAT mock test, record the mock test details and your learnings from it. कि इस पर्टिकुलर मॉक टेस्ट से मैंने ये सीखा कि हमें पैसेज को पढ़ते हुए ये चीजें ध्यान रखनी चाहिए। हम कोशिश करें कि हम पैसेज को वन गो में ही समझ लें, क्योंकि अगर मैं पैसेज को बार-बार पढ़ूंगा उसमें मेरा टाइम वेस्ट होगा और ऑटोमेटिकली मेरा स्कोर भी फिर उससे रिड्यूस हो जाएगा। तो आपने हर मॉक टेस्ट को अटेम्प्ट करते हुए जो चीज फील की, जो चीज उससे लर्न की, वो हमेशा आपको नोट डाउन करनी चाहिए। Then record your rank, score, negative marks, sectional scores for each CLAT mock test and write your analysis thoroughly. वही आपको ये नहीं है कि सिर्फ मॉक टेस्ट दे दिया I am done with it, उसका एनालिसिस करना भी उतना ही जरूरी है। आपको वीकनेसेस, स्ट्रेंथ, आपका स्कोर, ये सब आपकी नॉलेज में होना चाहिए। और जैसे जैसे आप मॉक टेस्ट देते जा रहे हैं, कितनी प्रोग्रेस हो रही है, किस फील्ड में कितनी प्रोग्रेस हो रही है, कहाँ मैं नीचे जाता जा रहा हूँ, इसका रिकॉर्ड रखना बहुत जरूरी है। इसी से ही ये है बहुत छोटी छोटी माइन्यूट चीजें, बट यही देखना they will create a huge difference in your score. Then write short notes on topics that could reappear in your next CLAT mock test and the actual CLAT examination. ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। जब भी आप कोई भी CLAT का मॉक टेस्ट लगाते हैं, उसको अटेम्प्ट करते हुए आपको लगता है ये जो टॉपिक है ये तो मुझे लग रहा है CLAT के पेपर में भी पूछा जा सकता है, उसको हाईलाइट कर लीजिए, उसके बारे में थोड़ा और डिटेल में पढ़िए, ताकि कल को जब वो पेपर में वो अगर आ जाए या नेक्स्ट मॉक टेस्ट में भी अगर वो अपीयर हो तो डेफिनेटली आप उसमें अच्छा स्कोर कर पाए। ये छोटी-छोटी टिप्स को अगर आप ध्यान में रखेंगे तो you will see a significant change in your performance and automatically उससे आपका रैंक भी जो है वो और फर्दर इंप्रूव हो जाएगा। अब इसके बाद आगे चलते हैं मॉक एनालिसिस में। Ask yourself why, ask yourself why was I distracted, why are my attempts not increasing, why am I not improving in certain sections. वही जैसे मैंने कहा ना, वीकली रिव्यू करना बहुत जरूरी है अपनी परफॉर्मेंस को, कि जो मैंने टाइम टेबल बनाया क्या मैंने उसे फॉलो किया, जो मैंने मॉक टेस्ट दिए क्या मैंने उनका एनालिसिस अच्छे से किया, और एनालिसिस के बाद मुझे लग रहा है किन फैक्टर्स की वजह से मैं अपना परफॉर्मेंस इंप्रूव नहीं कर पा रहा, किन फैक्टर्स की वजह से मैं डिस्ट्रैक्टेड हूँ, कि मैं बहुत ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के साथ टाइम बिताता हूँ, मैं बहुत ज़्यादा सोशल मीडिया पर टाइम बिताता हूँ, मैं बहुत ज़्यादा सोने में टाइम बिताता हूँ, ठीक है। इन सब चीज़ों पे भी आपको ध्यान देना है। पढ़ने लिखने के साथ साथ जो भी आपके सोर्स ऑफ डिस्ट्रैक्शंस हैं उनको लिमिट करना है धीरे धीरे धीरे। वो भी अगेन वो एक दिन नहीं, एक दिन में नहीं हो सकता कि हाँ मुझे लगता है मैं तो फोन बहुत यूज करता हूँ, एक दिन में वो खत्म हो जाएगा, नहीं, धीरे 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 आपको उसको लिमिट करना होगा, उसको कट शॉर्ट करना होगा। इन सब चीजों पर भी आपको पिन पॉइंट करके कि ये मेरा सोर्स ऑफ डिस्ट्रैक्शन है, मुझे इसे कम करना है, वो आपको खुद, आपको ही पता होगा, वो आपके बिहाफ पे आपको कोई और नहीं बता सकता। ये चीजें आपको खुद को रिव्यू करनी पड़ेंगी। क्यों? इसीलिए क्योंकि अब आप क्लास ट्वेल्थ के बाद कॉलेज में जाने वाले हो, आप सब बड़े हो गए हो, तो हर चीज आपके पेरेंट्स नहीं बताएंगे आपको। कुछ चीजों का ध्यान आपको खुद रखना होगा अपने लिए, जैसे कि रिव्यू करना अपने परफॉर्मेंस को, मॉक टेस्ट का एनालिसिस करना, अपनी स्ट्रेंथ्स और वीकनेसेस का पता लगाना, अपने स्कोर को इंप्रूव करना, अपने डिस्ट्रैक्शंस को हटाना, ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, नॉट योर पेरेंट्स रिस्पॉन्सिबिलिटी। ठीक है जी। फिर consider practice with mock test essential as it helps you become familiar with the exam format and question types. Mock test practice करने का एक और फायदा है, आपको पता चलेगा पेपर में किस तरह का फॉर्मेट है, किस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, करंट अफेयर्स में आजकल क्या ट्रेंड चल रहा है क्वेश्चंस का, लीगल रीजनिंग में ट्रेंडिंग टॉपिक क्या है।
ये सब चीजें बहुत जरूरी हैं। Then while conducting your CLAT mock test analysis, it, it is important to review your correct answers as well as your incorrect ones. Both are equally important in the review process. ऐसा नहीं है कि जो मैंने सही आंसर कर दिया, करेक्ट कर दिया, उसको मैं रिव्यू नहीं करूंगा, मैं तो सिर्फ रॉन्ग की एक्सप्लेनेशन देखूंगा। नहीं, करेक्ट आंसर करने के बाद भी अगर आपको कहीं उसका सोल्यूशन मिलता है, कहीं उसका एक्सप्लेनेशन मिलता है, उसे जरूर पढ़ना चाहिए। क्यों? क्योंकि जब आप एक्सप्लेनेशन देखोगे तो आपको एक डिफरेंट पर्सपेक्टिव मिलेगा देखने का। हो सकता है आपने वो करेक्ट आंसर चूज किया हो कुछ और थॉट प्रोसेस के साथ, कुछ और रीजनिंग के साथ, और जिस व्यक्ति ने उसका सोल्यूशन दिया है, उसकी एक्सप्लेनेशन दी है, वो हो सकता है कंप्लीटली डिफरेंट हो। इसलिए करेक्ट आंसर्स की भी एक्सप्लेनेशंस देखना जरूरी है to get a different perspective और to get a different point of view of things. तो ये हो गया आपका mock analysis. Then time management tips. Time management is everything in competitive exams. I myself have appeared in various competitive examinations. I have cleared many competitive examinations. What I have learned is, paper अगर complete ही नहीं कर पाए आप, तो आप automatically race से बाहर हो गए। और Time Management नहीं अगर आपको आता है, चाहे आपको कितना ही ज्ञान है, चाहे आपने कितनी ही प्रैक्टिस करी है, चाहे आप कितने बड़े, मैं आपको लगता है लीगल रीजनिंग तो मेरी टिप्स पे है, it will not help you. क्योंकि अगर आप पेपर ही नहीं पूरा कर पाए तो आपकी जो मेहनत है, आपने जो इतना एफर्ट किया है, वो यूजलेस रह जाएगा सारा। तो Time Management मैं कहूंगी जो अभी तक हमने दो चीजें करी उनसे कहीं ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो Time Management के लिए हम क्या कर सकते हैं? Not weak and strong section separately, this can help you proceed with the easier and more confident section first. Again mock test दोगे, आपको पता चलेगा पेपर का फॉर्मेट कैसा है, आपको आपकी, आपकी वीकनेस और स्ट्रेंथ्स पता चलेंगी, and you will be easily able to make out कि जब मैं पेपर देने जाऊंगा तो मैं पहले लीगल रीजनिंग करूंगा, मैं पहले लॉजिकल रीजनिंग करूंगा, क्योंकि ये मेरे स्ट्रॉन्ग एरियाज हैं। क्योंकि आप पहले ही, आपको लगता है करंट अफेयर्स में तो आपको कुछ नहीं आता है, और पेपर में आप पहले ही करंट अफेयर्स अटेम्प्ट करने बैठ जाते हो, तो ऑटोमेटिकली आपका कॉन्फिडेंस लो होगा, क्योंकि आपको लगेगा अरे यार मुझे तो पेपर ही नहीं आ रहा, आपको एंग्जाइटी हो गई। उससे क्या होगा, जो चीज आपको आती भी है आप उनको भी सही से अटेम्प्ट नहीं कर पाओगे। तो it is very important to make out कि आप ये मेक श्योर कर सको ये मेरे स्ट्रेंथ है, ये मेरी वीकनेसेस हैं, और पेपर अटेम्प्ट में जब करने जाऊं तो जो मेरे स्ट्रॉन्ग एरियाज हैं मैं उनसे पेपर शुरू करूं। Then have a rough plan on how much time to spend on each section, कि ये मेरा स्ट्रॉन्ग सेक्शन है, मैं इसको फास्टेस्ट करूंगा, मैं इसको 15 से 20 मिनट आधे घंटे में कंप्लीट कर दूंगा। इस तरीके से आपको रफ प्लान भी बनाकर जाना होगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है in the time management. Then since question paper includes comprehensive based question, read and understand the passage in one go, very important.
क्योंकि आपका मोस्टली जो पेपर है वो पैसेज बेस्ड है, आपको ये मेक श्योर करना होगा। और वो कैसे मेक श्योर कर पाएंगे आप? बा, बार बार प्रैक्टिस करके, ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस प्रैक्टिस करके, कि आप एक ही बारी में पैसेज को इतने ध्यान से पढ़ें, इतने ध्यान से समझें कि एक ही बारी में आप उसको कंप्लीटली अंडरस्टैंड कर पाएं। क्योंकि अगर आपको पैसेज पढ़ना दोबारा पड़ गया, आप दोबारा उसको पढ़ेंगे तो आपका बहुत टाइम वेस्ट होगा। तो टाइम मैनेजमेंट में पैसेज को एक बारी में पढ़ने की जो ट्रिक है वो आपको कैसे आएगी? वो आपको प्रैक्टिस से आएगी और ये आपको ज़रूर सीखनी है। Then best way to improve your time management skill is to practice mock test, previous year papers and set a timer while you do so. अब आपने टारगेट लगाया, इस सेक्शन को, लॉजिकल रीजनिंग के सेक्शन को मैं मान लो 20 मिनट में सॉल्व कर दूंगा, 25 मिनट में सॉल्व कर दूंगा, तो साथ में टाइमर लगा लीजिए ताकि आपको आइडिया हो बैक ऑफ द माइंड में कि हाँ इतना टाइम मुझे लग गया, अब मैं अभी भी 20 मिनट से ज़्यादा ले रहा हूँ, मतलब मुझे और वर्क करने की ज़रूरत है इस सेक्शन पे। तो इस तरीके से ये सारी चीज़ें आपको टाइम मैनेजमेंट में हेल्प करेंगी। You know your speed, improve your reading skills and solve questions of different difficulty levels. जितने वैरायटी ऑफ क्वेश्चंस आप प्रैक्टिस करेंगे उतना आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा। एक ही तरीके के क्वेश्चंस प्रैक्टिस करते रहोगे, simple one line questions practice करते रहोगे, उससे आपको different variety of questions attempt करने की स्किल ही नहीं डेवलप होगी। असर्शन रीजन वाले क्वेश्चन प्रैक्टिस कीजिए, ट्रू फॉल्स वाले अटेम्प्ट कीजिए, करेक्ट इनकरेक्ट वाले क्वेश्चंस अटेम्प्ट कीजिए, जो आपके रीजनिंग बेस्ड क्वेश्चंस हैं उनको अटेम्प्ट कीजिए। हर तरह के क्वेश्चंस जब आप अटेम्प्ट कर लेंगे तो ही आप कॉन्फिडेंट फील करेंगे, क्योंकि आपने अगर एक सेट ऑफ क्वेश्चंस एक तरह के क्वेश्चन से प्रैक्टिस किए और पेपर में दूसरे टाइप के क्वेश्चंस आ गए, आप ब्लैंक हो जाओगे, फिर आपका एकदम से कॉन्फिडेंस धरती पे आगे गिर जाएगा। तो इसलिए वैरायटी ऑफ क्वेश्चंस प्रैक्टिस करना भी बहुत जरूरी है, ठीक है जी। सो आई होप आप सभी को, जो भी बच्चे CLAT 2025 को फोकस कर रहे हैं, या ये जो बेसिक टिप्स है ना, कोई भी व्यक्ति किसी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन में अपीयर होने वाला है, ये तीनों ही tips, smart work, mock test analysis and time management tips, ये तीनों ही टिप्स बहुत ज़रूरी हैं। आपने कितने ही अच्छे से अपना कंटेंट पढ़ा होगा, कितने ही अच्छे से आपने दिन रात एक करके उसको समझा होगा, पर अगर आप ये तीनों चीज़ें अपनी स्ट्रैटेजी में इनकॉर्पोरेट नहीं करेंगे, you will not be able to score as much as per your potential. तो अपने पोटेंशियल को फुल यूटिलाइज करने के लिए इन स्ट्रैटेजिकल थिंग्स को या इन टिप्स को फॉलो करना बहुत जरूरी है। So that's all about today's session. I hope ये जो सेशन है वो आप सभी बच्चों के लिए बहुत यूजफुल, बहुत फ्रूटफुल रहे, and we will keep on bringing such sessions for you ताकि आप लोगों के लिए प्रिपरेशन और भी आसान हो, हो सके। So that's all about today's session. Thank you everyone. I hope you all have a great day ahead. Thank you.